सीनियर टीचर भर्ती या यूँ कहें कि 2nd Grade Teacher भर्ती के सामान्य ज्ञान के Paper Leak का खुलासा होने के बाद एक बड़ा सवाल खड़ा हो गया है कि क्या इस भर्ती परीक्षा के और भी पेपर लीक हुए हैं। कई छात्र तो ये दावा कर रहे हैं कि इस भर्ती परीक्षा में पहले भी नकल हुई है, लेकिन ये नकल पकड़ी नहीं गई। और इन आरोप लगाने वाले छात्रों का दावा इसलिए भी मजबूत हो जाता है क्योंकि नकल वाली बस पकड़े जाने से पहले भी 20 और 22 दिसंबर को जालोर से उदयपुर आई थी। ऐसे में आज के इस वीडियो में हम ये पड़ताल करेंगे कि क्या पहले भी 2nd Grade Teacher भर्ती के पेपर आउट हुए हैं। दरअसल 21 दिसंबर को ग्रुप ए का सामान्य ज्ञान जीके और सोशल साइंस का पेपर था, जबकि 23 दिसंबर को उर्दू व अंग्रेजी का पेपर हुआ था। वहीं इन दोनों परीक्षाओं से ठीक एक-एक दिन पहले यही नकल वाली बस जालोर से उदयपुर आई थी। ऐसे में इन एग्जाम के भी पेपर आउट होने को लेकर लगातार आशंका जताई जा रही है। हमने इस मामले को इन्वेस्टिगेट किया तो ये सामने आया कि 20 और 22 दिसंबर को दोनों दिन ये बस टोल पर से गुजरी है और इस बस के फुटेज भी सामने आए हैं। इसी बस में पुलिस ने 24 दिसंबर को जीके का पेपर सोल्व करते हुए 49 लोगों को पकड़ा था। इतना ही नहीं, होटल से नकल करते हुए पकड़े गए अभ्यर्थी भी इसी बस में आए थे। नकल वाली बस कब कहां से गुजरी, इसको लेकर डिटेल में बात करें तो ये बस 20 दिसंबर को पहली बार उदयपुर आई थी। 20 दिसंबर को बस गोगुंदा टोल नाके से सुबह दस बज के बाईस मिनट पर उदयपुर के लिए निकली थी। इसके अलावा 22 और 23 दिसंबर की रात को करीब एक बजकर उनचालीस मिनट पर बस फिर से गोगुंदा टोल नाके से गुजरी। 23 दिसंबर को रात 9 बजे बस फिर टोल नाके पर पहुंची। तीनों बार बस उदयपुर जाते वक्त सीसीटीवी में कैद हो गई। इस दौरान बस के शीशों पर सफेद पर्दे लगाकर अंदर ही लाइट जलाकर पेपर सॉल्व कराया जाता था। वहीं बस उदयपुर से वापस किस रास्ते से जाती थी, इसका पता अभी तक नहीं चल पाया है। आपको बता दें कि सुरेश विश्नोई नाम का व्यक्ति, जो कि इस Paper Leak का मास्टरमाइंड बताया जा रहा है, वो कार में बैठकर बस को एस्कॉर्ट करता था, जबकि सुरेश ढाका जीपीएस से बस की लोकेशन मॉनिटर करता था। कोई भी बात करनी होती थी तो ये तीनों सिर्फ व्हाट्सएप कॉल और मैसेंजर पर ही बात किया करते थे। ऐसे में अब पुलिस सुरेश विश्नोई से ये पूछताछ कर रही है कि वो 20 और 22 दिसंबर को बस उदयपुर क्यों लेकर गया था। पुलिस अब इनकी मोबाइल कॉल और व्हाट्सएप डिटेल भी खंगाल रही है। इसके अलावा पुलिस को मोबाइल से कई अहम डॉक्यूमेंट भी बरामद हुए हैं। आपको इस Paper leak के बारे में एक नई जानकारी और बता दें कि सुरेश विश्नोई, भूपेंद्र सारण और सुरेश ढाका ने बस के अलावा होटलों में भी पेपर सोल्व कराने की सेटिंग कर रखी थी। होटलों में पहले ही नकल करने के लिए कमरे बुक कर रखे थे। पुलिस ने सुखेर के एक होटल से 10 लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें 6 कैंडिडेट, दो टीचर, एक मास्टरमाइंड और एक डमी कैंडिडेट को गिरफ्तार किया गया है। इन्हें भी इसी बस के जरिए एक दिन पहले उदयपुर लाया गया था, वहां से फिर होटल में छोड़ दिया गया था। पुलिस अब होटल में कमरों का रिकॉर्ड जुटा रही है। जांच में ये पता लगेगा कि होटल में कितने दिनों से ये लोग रुके हुए थे और किसने कमरों की बुकिंग कराई थी। अब तक हुई जांच में ये पता चला है कि आरोपियों की पेपर बेचकर चार से पाँच करोड़ रुपए कमाने की योजना थी। जयपुर में पहले से ही सुरेश ने कोचिंग संस्थान शुरू भी कर दिया था। यहां भी जालोर और सांचौर के छात्रों पर ज्यादा फोकस किया जा रहा था। बेरोजगार युवाओं को आठ से दस लाख रुपए में पेपर बेचकर खुद आलीशान जिंदगी जी रहे थे। सुरेश ढाका ने जयपुर में आलीशान बंगला भी बना रखा था। सुरेश ढाका, सुरेश विश्नोई और भूपेंद्र तीनों मिलकर जून से ही पेपर लेने की सेटिंग करने लग गए थे। एग्जाम से पंद्रह दिन पहले तीनों की पेपर खरीदने की पूरी प्लानिंग हो चुकी थी। इन्होंने पेपर सॉल्व कराने के लिए टीचर्स और एमबीबीएस डॉक्टर्स को पकड़ा था। इन्हें रुपए का लालच देकर सिर्फ पेपर सॉल्व कराने की डील की गई थी। बताया जा रहा है कि पेपर सॉल्व कराने के लिए दस-दस लाख रुपए एडवांस में दिए गए थे। पकड़े गए आरोपियों में भागीरथ विश्नोई 2020 भर्ती में पास हुआ था और विज्ञान का लेक्चरर है। पुखराज भादु भी एलडीसी के पद पर लगा हुआ है। ये 2018 की भर्ती में सिलेक्ट हुआ था। Raitaram Chaudhary 2nd Grade Teacher है। ये तीनों गैंग में शामिल होकर पेपर सॉल्व करा रहे थे। इससे पहले इन्होंने सांचौर में कैंडिडेट तलाश करना शुरू कर दिए थे। पेपर लीक होने और पकड़े जाने के डर से इन्होंने सांचौर और जालोर के अलावा बाहर से कैंडिडेट नहीं लिए थे। ये तमाम तथ्य इस बात की ओर संकेत कर रहे हैं कि छात्र पहले भी पेपर लीक होने का जो अंदेशा जता रहे हैं, उनके दावों में कहीं ना कहीं वजन जरूर है। और अगर पुलिस सख्ती से जांच करती है तो इस पेपर लीक का पूरा सच जल्द हम सबके सामने होगा। धन्यवाद।